सवाई माधोपुर लोकसभा सीट से कांग्रेस के प्रत्याशी देवली उनियारा विधायक हरीश चंद्र मीणा ने जिला कांग्रेस कमेटी दफ्तर में बैठक की। इस बैठक में मौजूद सभी नेताओं ने कांग्रेस प्रत्याशी हरीश मीणा को ज्यादा से ज्यादा वोट से जीत दिलाने का आश्वासन दिया है। वहीं NDTV से एक्सक्लूसिव बातचीत करते हुए हरीश मीणा ने कहा कि मेरे टिकट पर सबकी मुहर लगी है। हरीश मीणा से चुनाव में जीत का दावा करते हुए Rajasthan में कांग्रेस का कब्जा होने का दावा किया है। वहीं NDA के 400 से ज्यादा सीटों पर जीत के दावे को खोखला बताया है।
tonk सवाई माधोपुर से कांग्रेस के प्रत्याशी हरीश चंद्र मीणा हमारे साथ हैं। दस की जो सूची आई पहली, उनमें इनका नाम है। बात करते हैं कि किन मुद्दों के बीच जनता से जाएंगे। आपने दस साल का कार्यकाल भी देखा है, आपके भाई भी चुनाव लड़े हैं, आप विधायक भी रहे हैं। उस सूरत में जो है कि वो जो बड़ी जीत जो है एक लाख पैंतीस की हो, एक लाख दस हजार की, वो कैसे कवर होने की उम्मीद कर रहे हैं आप?
मैं जनता के दम पे, जनता के विश्वास पे और जनता की समझदारी पे मैं आश्वस्त करता हूं आपको, सब लोगों को, और मेरी पार्टी को भी मैंने कहा कि tonk सवाई माधोपुर की जनता सीधी है पर ये समझदार भी है। एक मौका दिया, दो मौका दिया, तीसरा मौका वो देने के किसी भी मूड में नहीं है। हर जाति का, हर धर्म का, हर क्षेत्र का आदमी इस बार कांग्रेस के साथ है। Rajasthan में आप देखिए, tonk सवाई माधोपुर ही नहीं, जो पच्चीस पच्चीस कर रहे हैं ना दस साल से, आप रुक जाइए, जिस दिन परिणाम आएगा आप और हम साथ बैठेंगे और आपको पता लगेगा कांग्रेस ने तो बाजी पलट दी है पूरी।
कांग्रेस से बाजी पलटने की उम्मीद तो कर रहे हैं आप, आप सचिन पायलट के भी खास माने जाते हैं। क्या आपको लगता है कि जो अदावत अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच में रही पांच साल में, वो अब जो है खत्म हो गई है?
कौन सी अदावत थी मुझे बताओ, कौन से मुकदमे कोर्ट में इनका मुकदमा चल रहा है, कौन सा थाने मुकदमा है,
एसीबी, एसीबी में मुकदमे दर्ज हुए, राजद्रोह जैसे मुकदमे दर्ज कराए गए, और आप कहते हैं मुकदमे दर्ज नहीं। आप भी तो माने, आप भी तो माने सर थे।
कौन किसके मानेसर गए हमारे हाईकमांड से मिलने के लिए, कांग्रेस छोड़ के नहीं गए ना, कांग्रेस छोड़ी, हमारे घर की बात ही घर में रखी, उन्होंने सुना।
ये अदावत नहीं तो क्या थी? नकारा, निकम्मा, गद्दार, मतलब गद्दार किसे कहा जाता है?
अदावत नहीं, परिवार में सब चल।
आप तो डीजीपी रहे हैं, गद्दार किसे कहा जाता है?
मैं किसी को नहीं कहता, कुछ नहीं कहना चाहता हूं, पर परिवार की बात, घर की बात घर में तो रही ना। अशोक गहलोत ने कांग्रेस छोड़ी ना पायलट ने कांग्रेस छोड़ी, और दोनों साथ मिलकर लड़ रहे हैं। नहीं वो देखिए, वो दिन थे जब कांग्रेस के इक्कीस सीट थी, अब सत्तर हो गई ना, तो साथ मिलकर तो लड़े।
अच्छा, इस चुनाव में आप अपने सामने किसे प्रत्याशी के रूप में देखना पसंद करेंगे?
ये दो व्यक्तियों का चुनाव नहीं है, दो जातियों का नहीं है, दो धर्मों का नहीं है, ये जनता का चुनाव है। कोई जाति हो, कोई धर्म हो, फैसला जनता करेगी, जिसमें सब जाति और सब धर्म आते हैं। जनता में सब आते हैं और सबको के पास वोट का अधिकार है, सब देंगे। और मेरा पूरा भरोसा है, मैं आपको आज यकीन दिला रहा हूं, काउंटिंग के दिन अवश्य मिलेंगे अपन, कि यहां से tonk सवाई माधोपुर से कांग्रेस पार्टी जीतेगी।
Rajasthan की क्या स्थिति रहने वाली है?
हैं?
Rajasthan में क्या स्थिति रहने
Rajasthan में कांग्रेस कम से कम 10 से 12 सीट जीतेगी।
ये है हरीश चंद्र मीणा, जिनका कहना है कि Rajasthan में भी निश्चित तौर पर जो है हम एक बड़ी जीत हासिल करेंगे। वहीं इस सीट पर दावा है कि परिणाम वाले दिन हम आपको बता देंगे कि जीत हमारी होगी। राम सबके हैं, BJP मुद्दों की बात करें, न कि भावनात्मक मुद्दों पर जनता को गुमराह करें। कैमरामैन रोहित के साथ रविश टेलर, NDTV, Tonk.
रुक रहे हैं।